अयोधिया ने राम भगवान की जनम भूमी ने बीजेपी को मेसेज दिया और ये आपके सामने मेसेज बेठे हुए है मैंने इंसे पूछा कल कॉफी पी इंसे मैंने पूछा बताईए मैंने पूछा कि बताईए ये हुआ क्या बीजेपी ने बीजेपी ने राम मंदर का इनागरेशन किया बोलने दीजे राम मंदर का इनागरेशन किया शटी में जरूतर के आभी आप आप को नहीं तो नाम बोलने की कोई जरूत नहीं है बंगा तो अयोधियांने मैसेज दिया और मैंने इनसे पूछा कि हुआ किया और इनका जवाब आया मैंने उनसे पूछा कि आपको कब पता लगा कि आप अयोदिया में जीत रहे हो और आपने कहा पहले दिन से मुझे पता था और मैंने कहा ये क्या हुआ उन्हेंने कहा राहूल जी अयोदिया में एरपोर्ट बना अयोदिया की जंता से जमीन छीनी गई और आज तक उन्हें मुहाफ़ा नहीं मिला है उन्होंने कहा सभी बाद उन्होंने कहा कि अयोदिया में जो भी छोटे छोटे दुकानदार थे जो भी छोटी छोटी बिल्डिंग्स थी उन सारों को तोड़ कर गिरा दिया गया और उन लोगों को सड़क पर कर दिया गया इन्होंने ये भी कहा कि अयोदिया के इन्योगरेशन में अयोदिया की जनता को बहुत दुक हुआ क्योंकि इन्योगरेशन में अदानी जी थे, अम्बानी जी थे मगर अयोदिया का कोई नहीं था और ये कारण था कारण था कि अयोदिया की जनता में उनके दिल में नरेंद्र मोदी जी ने भाए डाल दिया उनकी जमीन ले ली उनके घर गिरा दिये और फिर अयोदिया के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को मंदिर के inauguration तक नहीं जाने लिए मंदिर के inauguration छोड़ो उसके बाहर भी जाने लिए और इसी लिए अयोधिया की जंता ने सही message भेजा अच्छा इन्हों ने मुझे एक और बात बोली तीन बार इन्हों ने कहा कि तीन बार नरेंद्र बोधी ने टेस्क किया दो बार क्या मैं अयोधिया से लड़ जाओ और सर्वेयर्ज ने कहा अयोधिया में मत लड़ जाना अयोधिया में मत लड़ जाना अयोधिया की जंता हरा देगी और इसलिए प्रधान मंत्री वारा नची गए और वहाँ बच के निकले तो यहोदिया की जंता को डराया पूरे देश को डरा दिया मैं आपको बताता हूँ आज सुबह में आया राजनात सिंग जी ने मुश्कुर आके मुझे नमस्ते की और मोदी जी बैटे है मुझे नमस्ते भी नी करते कई मोदी जी ना देख ले प्रॉब्लम हो जाएगी वो ही कहानी गटकरी जी की है सचाई है अरे भाई यहोदिया की जंता को छोड़ो यह तो भीजेपी वालों को डराते है मानिये सर क्या है मानिये मानिये